नमस्कार दोस्तों, welcome to Sarkar Study Waves. तो चलिए दोस्तों, अब हम पढ़ने वाले हैं भूकंप और सुनामी के बारे में। तो यहाँ सबसे इम्पोर्टेंट हो जाता है हमारा, आ, क्यों? क्योंकि ये सिलेबस में भी आपको देखने को मिलेगा MPPSC मेंस में पेपर फर्स्ट के बी पार्ट में, यानी कि ज्योग्राफी के अंतर्गत। तो चलिए यहाँ पर सबसे पहले हम बात करेंगे भूकंप की, यानी कि जो भूकंप होता है क्या होता है। तो भूकंप का मतलब क्या होता है, ये दिखता कहाँ है? जैसे हमारी पृथ्वी है, पृथ्वी के अंतर्गत हमने तीन परत देखे थे, तीन जो भाग देखे थे उसके कौन कौन से। एक तो भूपर्पटी हमको देखने को मिली थी, दूसरा हमको मेंटल देखने को मिला था और तीसरा हमको देखने को मिला था क्रोट। ठीक है, तो यहाँ देख सकते हैं हम, देखिए भूपर्पटी, भूपर्पटी के नीचे आपको देखने को मिलेगा मेंटल, जहाँ की दुर्बलता मंडल होता है और वहाँ पे काफ़ी एक प्रकार से मैग्मा चैम्बर जो होता है वो वहीं पे पाया जाता है। आप सिंपल बोल सकते हैं हम जो जो भूकंप है, भूकंप भूपृष्ठ पर होने वाला आकस्मिक कंपन है। मतलब अचानक से जो कंपन होता है भूपृष्ठ पर या भूपर्पटी पर, उसको हम क्या बोलेंगे, उसको एक प्रकार से भूकंप बोलेंगे, जो कि भूगर्भ में चट्टानों के लचीलेपन या सम स्थिति के कारण होने वाले समायोजन का परिणाम होता है। यह प्राकृतिक व मानवीय दोनों ही कारणों से हो सकता है। तो यहाँ हम देख सकते हैं, देखिए कारण के रूप में एक तो प्राकृतिक होता है और एक मानवीय होता है। अब प्राकृतिक कारण क्या होता है? प्राकृतिक मुख्य रूप से हम देख सकते हैं जैसे कि ज्वालामुखी, विवर्तनिक जो अस्थिरता होती है, संतुलन स्थापना के प्रयास होते हैं, इसके अलावा वलन, भ्रंश की प्रक्रिया, उसके बाद प्लूटोनिक घटनाएं, भूगर्भिक गैस, ये इन सभी के फैलाव के कारण यहाँ पे भूकंप उत्पन्न होते हैं। इसके अलावा रीड का जो प्रत्यास्थ पुष्चलन जो सिद्धांत है, रीड एक व्यक्ति है, उनका एक प्रकार से देखें तो इसका जो सिद्धांत है प्रत्यास्थ पुष्चलन सिद्धांत, इसके अनुसार अगर देखें तो प्रत्येक चट्टान में तनाव सहने की एक क्षमता होती है। इसी के अनुसार देख सकते हैं हम कि इसके पश्चात यदि तनाव बल, जो कि हमने यहाँ पे तनाव मतलब एक प्लेट दूसरी प्लेट से दूर जा रही है और जो तनाव है वो और अधिक हो जाए तो चट्टान टूट जाती है और टूटा हुआ भाग क्या होता है, पुनः अपने स्थान पर वापस आ जाता है। इसी प्रकार जो चट्टान है उसमें भ्रंश की घटनाएं होती है और भूकंप आते रहते हैं। तो यह हम सिंपल रूप से बोल सकते हैं जो प्राकृतिक और, और जो मानवीय है उसके कारण ही हमको यहाँ पर क्या देखने को मिलते हैं, एक प्रकार से भूकंप देखने को मिलते हैं। अब मानवीय मतलब कृत्रिम रूप से बोल सकते हैं, प्राकृतिक रूप से तो हमने देख लिए, मानवीय मतलब एक प्रकार से कृत्रिम रूप से, और यहाँ पे अवैज्ञानिकता के परिणाम स्वरूप यहाँ पे भूकंप आते हैं। जैसे कि उदाहरण के तौर पे हम देख सकते हैं कुछ चीज़ें और, जैसे कि जो अस्थिर प्रदेश होते हैं उसमें सड़कों का निर्माण, बांधों का निर्माण, विशाल जलाशय का निर्माण, इनके कारण भी काफ़ी यहाँ पे हमको भूकंप की स्थिति देखने को मिलती है। इसके अलावा परमाणु परीक्षण भी भूकंप के लिए उत्तरदायी माने जाते हैं। साथ में हम देख सकते हैं जो रेडॉन गैस होती हैं, रेडॉन गैस यहाँ वायुमंडल में रेडॉन गैसों की मात्रा में वृद्धि हो जाती है अगर भूकंप आता है तो। अतः इस गैस की मात्रा में वृद्धि होना उस प्रदेश विशेष में भूकंप आने का संकेत होता है जहाँ पर, यानी कि जिस स्थान पर भूकंपीय तरंगें उत्पन्न होती है।
अब एक और चीज़ यहाँ देख सकते हैं हम, जैसे देखिए जहाँ से भूकंप उत्पन्न होता है, देखिए जहाँ से अंदर मतलब भूपर भूपर्पटी के अंदर से जहाँ से भूकंप उत्पन्न होता है उसको हम क्या बोलते हैं, भूकंप का मूल अर्थात फोकस। ठीक है, याद रखना है, जहाँ से उद्गम केंद्र या भूकंप का मूल इसे बोल सकते हैं। अब ये तो अंदर मतलब भूपृष्ठ के अंदर की बात हो गई, परंतु सबसे पहले भूपृष्ठ पर कहाँ पे उसकी जो है तरंगे पहुँच रही है या कहाँ पे उसको सबसे पहले महसूस किया गया है, उसे बोलेंगे भूकंप का अधिकेंद्र। ठीक है, अर्थात एपिसेंटर। तो ये दोनों चीज़ आपको याद रखना है, यानी कि फोकस जहाँ से भूकंप उत्पन्न हुआ है और दूसरा एपिसेंटर जहाँ पे सबसे पहले भूपृष्ठ पर महसूस किया गया है। अब सामान्य रूप से गहराई के आधार पर उसको तीन वर्गों में बांटा गया है। किसको? यहाँ पे भूकंप को। तो सामान्य भूकंप होता है, एक होता है मध्यवर्ती भूकंप और एक होता है पातालीय भूकंप। तो सामान्य भूकंप की अगर बात करें यहाँ तो जीरो से लेकर पचास किलोमीटर तक ये जो होता है इसकी गहराई होती है। नेक्स्ट जो होता है मध्यवर्ती, पचास से लेकर दो सौ पचास किलोमीटर तक इसकी गहराई होती है। और गहरे या पातालीय जो भूकंप होते हैं वो दो सौ पचास से लेकर सात सौ सात सौ किलोमीटर तक की इसकी गहराई होती है। इसके अलावा हम अगर देखें तो भूकंप एक जो होता है, भूकंप के दौरान जो ऊर्जा भूकंप मूल से निकलती है उसको हम क्या बोलते हैं, प्रत्यास्थ ऊर्जा बोलते हैं। जैसे कि हमने अभी बात किए थे प्रत्यास्थ के बारे में। और भूकंप के दौरान कई प्रकार की भूकंपीय तरंगें निकलती है, तो उन भूकंपीय तरंगों को भी अलग अलग प्रकार से यहाँ बांटा गया है। देख लेते हैं कौन कौन सी तरंगें हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ पे हम देख सकते हैं एक तो पी तरंगे है, दूसरी होती है एस तरंगे और तीसरी होती है एल तरंगे। ठीक है, सबसे अधिक गति किसकी होगी यहाँ पे, पी की, अर्थात जो प्राथमिक तरंगे होती है इनको प्राथमिक तरंगों के नाम से भी जाना जाता है, या लंबवत, लंबवत यानी कि लॉन्गिट्यूडनल, लॉन्गिट्यूडनल बेस इनको बोला जाता है, अर्थात पी तरंगे होती है। और अनुदैर्ध्य, अनुदैर्ध्य तरंगे भी इनको बोला जाता है। ध्वनि तरंगों की भांति चलती है और तीनों तरंगों में से सबसे अधिक तीव्र होती है, यानी कि तीव्र गति से ये चलती है। और यह ठोस के साथ साथ देखिए सर्वाधिक तीव्र तो होती है, साथ में हम देख सकते हैं ठोस, साथ में तरल में भी ये चलती है, परंतु तरल में इसकी गति धीमी होती है। अच्छा, एस जो तरंगे है, सेकंड नंबर की जो तरंगे है, इससे इसकी जो तुलना मतलब इस तुलना की जाए तो इसकी गति छियासठ प्रतिशत अधिक होती है। किससे? एस तरंगों से, यानी कि अनुप्रस्थ जो तरंगे है उससे पी तरंगों यानी कि प्राथमिक तरंगों की गति छियासठ प्रतिशत अधिक होती है। इसके अलावा हम अगर देखें यहाँ पे जो प्राथमिक तरंगे होती है तो प्राथमिक तरंगे सबसे प्राइमरी तरंगे हमने बोले, और दूसरी जो तरंग होती है वो अनुप्रस्थ तरंगे होती है। तो अनुप्रस्थ तरंगे मतलब जो सेकंड सेकेंडरी जो वेव्स होती है, एस तरंगे जिन्हें हम बोलते हैं, ये प्रकाश तरंगों के समान चलती है, ठीक है, और केवल ठोस में चलती है। अर्थात जो पी है प्राथमिक तरंग है उसकी तुलना में चालीस प्रतिशत हमको कम देखने को मिलती है, ये इनकी जो गति होती है। अब नेक्स्ट जो होती है लास्ट धरातलीय तरंगे, यानी कि जो एल तरंगे होती है, लॉन्ग पीरियड जो वेव्स होती है, सरफेस वेव्स इसको बोलते हैं, तो ये होती है एल तरंगे अर्थात धरातलीय तरंगे, और पृथ्वी के ऊपरी भाग अर्थात जो मतलब जो भूपृष्ठ है उस वाले भाग में ये चलती है, सबसे जो पृथ्वी का जो ऊपरी भाग होता है उसको प्रभावित करती है।
और अत्यधिक प्रभावशाली होती है। अब सबसे अच्छी बात क्या होती है, इनकी गति धीरे धीरे हो जाती है, धीमी हो जाती है। क्यों? क्योंकि सबसे लेट ये यहाँ पे आती है, ठीक है। तो जब तक ये उत्पन्न होती है वहाँ आते आते मतलब एक प्रकार से जो भूकंप की जो गति है वो कम हो जाती है। तो सबसे लंबा मार्ग ये तय करती है और इनकी गति बहुत धीमी होती है और सबसे देर से पहुँचती है, परंतु इनका प्रभाव कैसा होता है, विनाशकारी होता है। अगर ये तीव्र गति से पहुँच जाए यहाँ पे तो इनका प्रभाव काफ़ी विनाशकारी होगा। इस कारण यहाँ हम देख सकते हैं सबसे लेट यहाँ पे पहुँचती है। अब जो पी और एस तरंगे होती है, ये पी और एस तरंगे क्या होती है, युग्म में चलती है। युग्म मतलब जोड़े में चलती है, यानी कि पी और एस की गति जो होती है सर्वाधिक होती है। इसके अलावा जो पीजी और एसजी की गति यहाँ पे न्यूनतम होती है। तो इस प्रकार से हम ये देख सकते हैं। आ, कुछ चीज़ें और यहाँ हमको देखने को मिलेगी, जैसे जो भूकंप एक प्रकार से देखें तो जो संवेदनशील यंत्र है जिनके माध्यम से भूकंप का क्या किया जाता है, मापन किया जाता है। एक प्रकार से देखें तो उनको मापा जाता है, तो इसको भूकंप लेखी बोलते हैं, या फिर हम बोल सकते हैं सिस्मोग्राफ। इसके अंतर्गत तीन स्केल का प्रयोग किया जाता है जिसके द्वारा भूकंप को मापा जाता है। एक तो रॉसी स्केल है, एक है मर्केली और एक रिएक्टर रिएक्टर ठीक है। मतलब रॉसी स्केल, मर्केली स्केल और रिएक्टर स्केल, ये तीनों स्केल की सहायता से यहाँ पे भूकंप लेखी या सिस्मोग्राफ में यहाँ पे क्या किया जाता है, मापा जाता है जो तरंगे होती है उनकी तीव्रता, ठीक है। तो ये तीनों चीज़ आप देख सकते हैं। अच्छा, यहाँ अपन माप भी अगर देखें, मतलब राशि स्केल है उसकी अगर बात करें तो यहाँ से एक से लेकर ग्यारह इसमें मान रखेगा या मापक होते हैं। उसके बाद इसका जो मापक होता है बारह होता है। और रिएक्टर स्केल की अगर बात करें तो यहाँ पे तीव्रता जीरो से दस तक होती है और रिएक्टर स्केल पर प्रत्येक अगली इकाई पिछली इकाई की तुलना में दस गुना अधिक तीव्र तीव्रता रखती है। तो ये हमने देख ली तीनों चीज़ें। कुछ चीज़ें यहाँ देख लेते हैं, जैसे देखिए काफ़ी यहाँ पे काम की चीज़ है, यानी कि जो पृथ्वी है, पृथ्वी के आंतरिक भाग में भूकंपीय तरंगों का संचरण कैसे होता है। आंतरिक भाग का मतलब होता है क्रोड, मेंटल और जो दोनों मतलब एक प्रकार से नीचे भूपृष्ठ के आंतरिक भाग में। जैसे ये उद्गम क्षेत्र है, एक प्रकार से जो भूपृष्ठ मतलब एक प्रकार से भूकंप आया, भूकंप का अधिकेंद्र धरातलीय जो तरंगे है वो यहाँ बह रही है। अब यहाँ हम देख सकते हैं, देखिए जो तरल है, मतलब यहाँ पे अगर देखें तो दोनों तरंगे, देखिए ये वाली जो डार्क में दिख रही है आपको क्या है, ये ये है आपको दिख रही है एस तरंगे, ठीक है। और जो अंदर जो पतली पतली दिख रही है इसके अंदर, ठीक है, ये वाली, ये ये आपको दिख रही क्या, ये पी तरंगे। अब यहाँ देखिए, यहाँ पे एस तरंगे क्या हो गई है, देखिए आपको यहाँ पे द्रव अवस्था में दिख रही है, ठीक है, द्रव अवस्था में इधर ठोस है, इधर द्रव है, फिर ठोस है, ठीक है। तो जैसे मैंने क्या बताया था, जब मैं आंतरिक संरचना पढ़ा रहा था, इस प्रकार से कुछ संरचना थी, तरबूज का जो टुकड़ा हमने काटे थे इस प्रकार से, तो हमको तीन भाग देखने को मिले थे, एक तो भूपर्पटी, एक मेंटल और एक क्रोड, ठीक है। तो जब एक भाग से दूसरे भाग में जाती है तो उसमें कुछ जो है असंबद्धता होती है, असंबद्धता उत्पन्न होती है, तो वो हमने देखे थे कौन कौन सी, हमने कॉनरेड देखे थे, मोहरोविक देखे थे, रेपेटी, उसके बाद गोटेनबर्ग, लेहमैन, ये सभी असंबद्धता यहाँ पर देखे थे। तो यहाँ वही स्थिति उत्पन्न हो रही है। जैसे अगर यहाँ से तरंगे निकली है, पी तरंगे मान लीजिए, देखिए एस तरंगे तो यहाँ से तरल के माध्यम, मतलब यहाँ पे ठोस में ही बहेगी, तरल में नहीं घुसेगी, मतलब सिंपल सी बात ये ओनली ठोस में चलती है। देखिए हमने यहाँ पढ़े थे एस तरंगे केवल ठोस में चलती है, परंतु पी तरंगे ठोस और तरल में दोनों में चल सकती है। तो यहाँ देखिए एस तरंगे यहाँ से आई, यहाँ तक गई, ठीक है। अब यहाँ से घुसेगी नहीं तो इधर नहीं आएगी, और इधर भी आप देख सकते हैं यहाँ से देखिए, यहाँ से वो यहीं तक सीमित रह गई। अब बीच वाला जो क्षेत्र है, मतलब एस तरंगों का ये वाला क्षेत्र है, ये आप देख सकते हैं, इसमें मैं फिर से हाईलाइट कर देता हूँ। यहाँ देखिए, यहाँ से लेकर यहाँ तक क्या हो रहा है, एस तरंगे आ रही क्या, नहीं आ रही। तो ये यहाँ पे एस तरंगों का छाया क्षेत्र कहलाता है। याद रखिए, जहाँ पे एस तरंगे नहीं पहुँच रही हैं वो क्या कहलाएगा, एस तरंगों का छाया क्षेत्र कहलाएगा। अब पी तरंगों की बात करते हैं। पी तरंगे यहाँ से आई और यहाँ वो तरल में भी गुजर जाती है, परंतु आपको पता होगा जब एक स्टेप, मतलब वो जो एक चरण है, मतलब हम सिंपल बोल सकते हैं जो एक भाग है पृथ्वी का अंदर का, यानी कि भूपर्पटी से मेंटल में आती है तो असंबद्धता होती है। उसी प्रकार ये ठोस से लेकर तरल में आई है तो इसकी थोड़ी देखिए गति चेंज हो गई है यहाँ से और धीमी हो गई। धीमी होने के कारण रास्ता भी तय इसने बदल लिया है और आकर फिर इधर मुड़ गई है। फिर हम देख सकते हैं देखिए यहाँ से लेकर यहाँ से ये मुड़ी है और इधर जाकर ये मुड़ गई इधर, ठीक है, इधर, ठीक है। इसी प्रकार यहाँ देखिए ये मुड़कर इधर आ गई, फिर ये मुड़कर इधर, मतलब एक प्रकार से फिसलन हो गई है। और ये अब यहाँ तो आई है तो ये भाग पी का है क्या, देखिए पी तरंगे आई है, यहाँ भी पी का भाग नहीं बचा और यहाँ भी पी, मतलब यहाँ भी पी तरंगे नहीं पहुंची और यहाँ भी पी तरंगे, तो ये पी तरंगों का छाया क्षेत्र कहलाएगा। और इतने पूरे भाग में हमको क्या देखने मिलेगा, इतने पूरे भाग में हमको एस तरंगों का छाया क्षेत्र देखने को मिलेगा, ठीक है। चलिए अब यहाँ आगे देखते हैं हम, ये चीज़ आप देखने को मिलेगी। देखिए सबसे पहले पी तरंगे पहुँचती है, तीव्रता काफ़ी मतलब अधिक होती है। फिर एस तरंगे पहुंचती है, इनकी तीव्रता कम हो जाती है। इनकी जो तीव्रता होती है बहुत अधिक होती है, परंतु ये पहुंचने में क्या होती है, काफ़ी लेट होती है, यानी कि इनके पहुंचते पहुंचते क्या हो जाता है, काफ़ी धीमा हो जाता है जो गति होती है। तो इसके कारण ये जो होती है विनाशकारी रहती है, परंतु ज़्यादा विनाश नहीं होती है। सबसे ज़्यादा विनाशकारी यही होती है एल तरंगे, जिनको सरफेस या एल तरंगे बोला जाता है, ठीक है। ये एस तरंगे सेकेंडरी होती है और पी तरंगे प्राथमिक होती है। पहुंचने के अनुसार हमने देखे कौन सी पहले पहुंचती है। अब भूकंप यहाँ हम देख सकते हैं, देखिए भूकंप का विश्व में वितरण, तो देखिए आपको यहाँ देखने को मिलेगा, जो सबसे प्रधान क्षेत्र आपको देखने को मिलेगा ब्लैक वाला, ये आप देख सकते हैं, देखिए उत्तरी अमेरिका में अलास्का, जो अलास्का है अलास्का के नीचे देख सकते हैं। फिर उसके बाद ये रॉकीज जो पर्वत है, रॉकीज पर्वत के किनारे किनारे आप देख सकते हैं अमेरिका में। एंडीज पर्वत के यहाँ पे देख सकते हैं, देखिए सबसे अधिक मतलब जो है प्रधान क्षेत्र या मुख्य क्षेत्र हम बोल सकते हैं। फिर भूमध्य सागर के ऊपर देख सकते हैं, देखिए ये ब्लैक फॉरेस्ट वाले एरिया में, मतलब एक प्रकार से जो पर्वत है यहाँ पे भूमध्य सागर के ऊपर, वहाँ देख सकते हैं। फिर उसके बाद हम हिमालय वाले एरिया में देख सकते हैं, हिमालय चाइना तरफ ये देख सकते हैं। उसके बाद यह देखिए म्यांमार, भूटान, इस वाले भाग में, चाइना के ऊपर वाले भाग में भी देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, देखिए ये नीचे जापान के नीचे हम देख सकते हैं, मतलब जापान नहीं, ये चाइना के नीचे ही है। उसके अलावा जापान तरफ भी आप देख सकते हैं काफ़ी संवेदनशील एरिया है भूकंप वाला। नीचे आप देख सकते हैं, देखिए ये फिलीपींस तरफ जो है और कुछ भाग आपको न्यूजीलैंड तरफ भी दिख रहा है। अब उसके बाद जो जितनी भी चीज़ें आपको दिख रही है डॉट डॉट वाली, ये साधारण क्षेत्र है, मतलब यहाँ पे भी भूकंप आते हैं परंतु उतने खतरनाक नहीं आते हैं जितने कि ये प्रधान क्षेत्र में आते हैं। तो ये भी आप याद रख सकते हैं। देखिए यहाँ भी अदर भाग में दिख रहा है, देखिए ये वाले भाग में, यहाँ देखिए अटलांटिक महासागर में भी जो जल वाला क्षेत्र है यहाँ भी हमको भूकंप नज़र आ रहा है, परंतु साधारण, ठीक है। अफ्रीका में नीचे की तरफ, अफ्रीका में अंदर भी आप देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ जो पूरा एक प्रकार से भारत है, भारत के अंतर्गत भी आपको काफ़ी जो दक्षिणी भाग अगर छोड़ दें तो पूरे भारत में आपको साधारण भूकंप की स्थिति देखने को मिलती है। उसके बाद इंडोनेशिया, ये देखिए इंडोनेशिया तरफ भी आपको काफ़ी यहाँ पे देखने को मिल रहा है, ये पूरा भाग में ऑस्ट्रेलिया के ऊपर साइड, न्यूजीलैंड के नीचे तरफ, ये सारा भाग आपको भूकंप का विश्व में वितरण दिखाता है। अब यहाँ हम कुछ जो है इम्पोर्टेंट भी देख लेते हैं, देखिए कहाँ कहाँ ये बटा हुआ है, ये भी एक प्रकार से यहाँ देखने योग्य है। तो चार भागों में इसको बांटा गया है भूकंप का वितरण को, यानी कि जो भूकंप है, भूकंप की अगर बात करें हम यहाँ पे, तो विश्व में भूकंप का वितरण उन्हीं क्षेत्रों से संबंधित है जो भूगर्भिक रूप से अपेक्षाकृत कमजोर तथा अव्यवस्थित है। भूकंप के ऐसे जो क्षेत्र होते हैं मो, मोटे तौर पर दो विवर्तनिक घटनाओं से जुड़े होते हैं। कौन कौन सी? एक तो प्लेट की जो किनारों के सहारे, मतलब प्लेट के किनारों के सहारे होते हैं। जैसे हमने क्या देखें, ये प्लेट है, ठीक है, ये वाली प्लेट उत्तरी अमेरिका प्लेट, तो उसके किनारों के सहारे देख सकते हैं। दक्षिण अमेरिका प्लेट उसके भी किनारों के सहारे देख सकते हैं। अफ्रीकन प्लेट, अफ्रीकन प्लेट के ऊपर साइड आप देख सकते हैं। यूरेशिया प्लेट है तो उसके नीचे साइड आप देख सकते हैं। तो ये अलग अलग भागों में आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे जो मतलब प्लेट के किनारों के सहारे भूकंप देखने को मिलेंगे। दूसरी चीज़ होती है भ्रंश के किनारे। भ्रंश मतलब होता है दो जो प्लेट होती है एक दूसरे के विपरीत में अगर जा रही है तो उसको क्या बोला जाता है, भ्रंश बोला जाता है। तो उसी के आधार पर चार भाग हम देख लेते हैं।
सबसे पहले प्रशांत महासागरीय तटीय पेटी बोलते हैं, ठीक है। प्रशांत महासागरीय तटीय पेटी मतलब देखिए ये प्रशांत महासागर आपको दिख रहा है, उसके तट में आपको एक तो रॉकीज पर्वत दिखेगा और उसी के तट में आपको नीचे साइड नीचे साइड आपको देखेगा एंडीज पर्वत। तो इसके तट में हमको काफ़ी इंपॉर्टेंट देखने को मिलता है और ये विश्व का लगभग तिरसठ परसेंट भूकंप हमको यहीं पे देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। अब क्या क्या चीज़ें, जैसे कि आप देख सकते हैं चिली मिलेगा आपको, चिली एक देश है, कैलिफोर्निया, अलास्का, जापान, जापान किस साइड मिलेगा? प्रशांत महासागर के इस साइड आपको जापान मिलेगा, ठीक है, जापान मिलेगा। फिलीपींस आपको नीचे मिलेगा, न्यूजीलैंड ऑस्ट्रेलिया के साइड में नीचे मिलेगा, ठीक है। यहाँ सभी जो भूकंप आते हैं वो प्रशांत महासागरीय तटीय पेटी के अंतर्गत ही शामिल किए जाते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट जो है मध्य महाद्वीपीय पेटी, तो यहाँ देखिए प्लेटीय अभिसरण, ये प्लेटीय अभिसरण की क्रिया है, यानी कि हम बोल सकते हैं प्लेटीय अभिसरण का क्षेत्र है और यहाँ विश्व के 21 प्रतिशत जो भूकंप है वो आते हैं, ठीक है। इसमें आने वाले अधिकांश जो भूकंप होते हैं संतुलन मूलक तथा भ्रंश मूलक होते हैं और यह पट्टी कैप वर्डे से आरंभ होती है। मतलब कैप वर्डे मतलब अटलांटिक महासागर हम देख सकते हैं, भूमध्य सागर को पार करके आल्पस, काकेसस, एक प्रकार से देखें तो ये अलग अलग क्षेत्र। चलिए यहाँ देख लेते हैं, देखिए ये देखिए ये हम देख सकते हैं, देखिए यहाँ पे ये वाली जो पट्टी है देखिए चालू हो गई है और ये देखिए हिमालय इधर मतलब हम देख सकते हैं भूमध्य, जो एक प्रकार से देखें तो मध्य महाद्वीपीय पेटी की श्रेणी में आता है, इसके अंतर्गत हम यहाँ पे देख सकते हैं। और जो भारत वाला भाग है, भारत भी इसी क्षेत्र में आता है, यानी कि संतुलन और जो भ्रंश मूलक है इस क्षेत्र में, और भारत भूकंप जो भारत का भूकंप क्षेत्र है वो इसी क्षेत्र में आता है, मध्य महाद्वीपीय पेटी में। फिर मध्य अटलांटिक पेटी, कहाँ पे अटलांटिक पेटी देखने को मिलेगी? ये वाला भाग, ठीक है, ये वाला भाग आपको अटलांटिक पेटी देखने को मिलेगी। और एक प्रकार से अगर देखें तो यहाँ पे हमको स्पिट्सबर्गन तथा आइसलैंड से लेकर बोबेट जो द्वीप है दक्षिण तक, मतलब नीचे ऊपर आइसलैंड से लेकर नीचे दक्षिण तक हमको यहाँ पे ये विस्तृत रूप से देखने को मिलती है। सर्वाधिक भूकंप कहाँ देखने को मिलेंगे? भूमध्य रेखा में। ये देखिए यहाँ पे आपको जीरो डिग्री भूमध्य रेखा दिख रही है, यहाँ पे सर्वाधिक भूकंप इसके आसपास ही पाए जाते हैं। और यहाँ पे अपसरण व रूपांतरण जो भ्रंश होते हैं वो काफ़ी यहाँ पे देखने को मिलते हैं, ठीक है। अन्य बचा देखिए, अन्य क्षेत्र के अंतर्गत आपको एडन की खाड़ी देखने को मिलेगी। एडन की खाड़ी मतलब भारत की बात कर लेते हैं तो भारत के अंतर्गत ही ये पे ये जो अफ्रीका है, अफ्रीका के साइड में हम देख सकते हैं यहाँ पे एडन की खाड़ी देखने को मिलती है, अरब सागर भी है देखने को मिलता है। तो ये अन्य क्षेत्र की कैटेगरी में यहाँ पे आ जाते हैं। तो इस प्रकार से जो सारे भूकंप क्षेत्र है उनका विश्व में वितरण किस किस प्रकार है वो हमने यहाँ पे देख लिए। इसके अलावा जो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा वो है सुनामी। सुनामी की अगर बात करें तो सुनामी का मतलब होता क्या है? सुनामी मतलब होता है दो चीज़ों से मिलकर बना, एक तो सु और एक नामी। सु का मतलब होता है तीव्र तरंग और नामी का मतलब होता है बंदरगाह, ठीक है। अब यहाँ अगर बात करें हम तो यहाँ पे देखिए जो सुनामी होता है एक दीर्घ तरंग, मतलब एक प्रकार से अगर देखें तो जो समुद्र है, समुद्र तरंग जो कि बंदरगाह को प्रभावित करती है उसको क्या बोला जाता है? सुनामी। और सुनामी एक दीर्घ तरंग है और दीर्घ तरंग एक प्रकार से जो समुद्र तल के समानांतर विशाल तरंगों के रूप में संचरित होती है, मतलब बहती है, तो इसको हम क्या बोलेंगे? सुनामी बोलेंगे। इसके अलावा इसकी जो तरंग होती है, तरंग आवृत्ति एवं तरंग आयाम जो होता है, तट की ओर निरंतर वृद्धि होती जाती है। अब तरंग दैर्ध्य की अगर बात करें, तरंग दैर्ध्य इसका होता है 160 किलोमीटर तक भी देखा जाता है। साथ ही इनकी जो गति होती है अधिक होती है, जो कभी-कभी बढ़कर कितनी हो जाती है, 650 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार यह पकड़ लेती है। खुले सागर की अगर बात करें तो वहाँ ऊंचाई हमको कम देखने को मिलेगी, यानी कि 1 मीटर। और अगर बात करें हम नीचे तटवर्ती उथले, उथले जो जल क्षेत्र होते हैं वहाँ प्रवेश करती है तो इनकी ऊंचाई असामान्य वृद्धि देखने को मिलती है। इसके अलावा जो अत्यल्प जो समय है उसमें ही अत्यधिक विनाश की स्थिति इसके द्वारा उत्पन्न हो जाती है। सुनामी लहरों को दृष्टि से अगर देखें तो प्रशांत महासागर, प्रशांत महासागर जैसे कि हमने अभी देखे हैं मैप में, प्रशांत महासागर सबसे संवेदनशील स्थिति की कैटेगरी में इसके अंतर्गत आता है। ठीक है, सबसे ज़्यादा सुनामी कहाँ देखने को मिलेगी? देखिए सुनामी हो, भूकंप हो या फिर ज्वालामुखी हो, सभी चीज़ हमको ज़्यादा कहाँ मिलेगी? प्रशांत महासागर में ही देखने को मिलेगी। प्रशांत जो महा यानी कि महासागरीय जो प्लेट होती है उसके अभिसरण क्षेत्र में ये सर्वाधिक शक्तिशाली होती है। और इंडोनेशिया की अगर बात करें, इंडोनेशिया जो कि दक्षिण में भारत के नीचे हमको देखने को मिलेगा। इंडोनेशिया के अंतर्गत जो सुमात्रा द्वीप है, सुमात्रा द्वीप में हमको 26 दिसंबर 2004 को एक जो है सुनामी देखने को मिली। ठीक है, मतलब जो हिंद महासागर उसकी तली के नीचे उत्पन्न सुनामी लहरें जो कि भारतीय प्लेट के बर्मा प्लेट के नीचे जो एक प्रकार से नीचे जो उसके परिणाम के स्वरूप यहाँ उत्पन्न हुई। और भूकंप की तीव्रता जो रिएक्टर स्केल थी, रिएक्टर स्केल में इसकी तीव्रता 8.9 जो है वो मापी गई। इसके कारण प्रलयकारी सुनामी लहरों की उत्पत्ति हुई और इंडोनेशिया, मलेशिया, श्रीलंका व भारत समेत कुल 11 देशों के अंतर्गत जो है, मतलब जो 11 देश है इन लहरों की चपेट में आए। जैसे कि तमिलनाडु के अंतर्गत एक राज्य है तमिल, मतलब भारत के अंतर्गत ये राज्य है तमिलनाडु, तो तमिलनाडु का नागपट्टनम जो जिला है वो काफ़ी यहाँ प्रभावित हुआ था। ठीक है, सुनामी आप देख सकते हैं, देखिए लहरें इस प्रकार से काफ़ी ऊंचाई तक ये जाती है और पूरा का पूरा देखिए यहाँ पे एक शहर को बहा सकती है, वो पूरे पूरे राज्य को बहा सकती है। ठीक है, इस प्रकार से कुछ पावरफुल हम देख सकते हैं। इसके अलावा एक और चीज़ हमको देखने को मिलेगी, जैसे जापान की अगर बात करें, जापान भी हमको प्रशांत महासागर में ही देखने को मिलेगा किनारे में। तो जापान के अंतर्गत भी हमको जो 11 मार्च है, मतलब एक प्रकार से देखें जापान के उत्तरी तट पर 11 मार्च 2011 को एक जो है सुनामी, मतलब भूकंप के बाद सुनामी की लहर देखने को मिली। तो भूकंप की जो रिएक्टर स्केल में माप की गई तो उसकी जो तीव्रता थी वो कितनी थी, 9.0 थी। भूकंप का केंद्र जापान के मियागी जो प्रांत है उसकी राजधानी सेंदाई में 130 किलोमीटर पूर्व में और जापान की राजधानी टोक्यो से 373 किलोमीटर दूर पूर्वोत्तर में समुद्र तल से 24 किलोमीटर की गहराई में था। अब ये जो सेंदाई हवाई अड्डा था सुनामी की लहरों से पूरी तरह डूब गया था, तो काफ़ी यहाँ पे मतलब नुकसान हुआ एक तरीके से अगर बोले हम यहाँ पे।
इसके अलावा हम अगर देखें तो जो परमाणु, जो यूक्रेन के अंतर्गत जो चेरनोबिली जो परमाणु हादसा हुआ था, उसके बाद सबसे मतलब उसके बाद का ये सबसे भयानक हादसा था जो फुकुशिमा दाइची परमाणु संयंत्र था, उसमें विस्फोट हुआ था, यानी कि जो रेडियोधर्मी रिसाव होने लगा था। तो ये चेरनोबेली परमाणु हादसे के बाद सबसे खतरनाक हादसा था। तो हमको एक चीज़ ध्यान में रखना, जो परमाणु रेडिएशन होता है, परमाणु रेडिएशन के अंतर्गत जो मतलब उसकी शक्ति को मापने के लिए जो इकाई होती है उसको रैम्स बोला जाता है। और इसके जो पैमाने होते हैं, पैमाने पर रेडिएशन का लेवल जो था वो सात था। और जो फुकुशिमा दाइची हम देख सकते हैं ये संयंत्र यूक्रेन के अंतर्गत यहाँ देख सकते हैं, देखिए तो ये हमको देखने को मिलेगा। यहाँ पे देखें फुकुशिमा दाइची जो संयंत्र था, यहाँ पे भी एक हमको सुनामी देखने को मिली थी ग्यारह मार्च दो हज़ार, सॉरी चौदह मार्च दो हज़ार, मतलब सुनामी नहीं, जो एक हाइड्रोजन विस्फोट है वो देखने को मिला था। चौदह मार्च 2011 को हाइड्रोजन विस्फोट देखने को मिला था, जिस कारण विश्व इतिहास में पहली बार जापान ने परमाणु आपातकाल की घोषणा की थी। तो यहाँ पे काफ़ी तबाही जो जापान है उसके अंतर्गत, ये वाला जो फुकुशिमा है वो जापान के अंतर्गत ही देखने को मिलता है। तो परमाणु आपातकाल की घोषणा जापान के द्वारा की गई और जापान में आए शक्तिशाली भूकंप ने वहाँ तो तबाही मचाई ही, साथ ही साथ जो पृथ्वी है, पृथ्वी को भी अपनी धुरी से लगभग चार इंच विस्थापित कर दिया, जिससे इसकी गति क्या हो गई, एक दशमलव छः माइक्रोसेकंड बढ़ गई। और पृथ्वी के विस्थापन से मौसम चक्र में भी काफ़ी बदलाव आ सकता है। और यहाँ अगर देखें हम तो प्रशांत महासागर के अंतर्गत पैसिफिक रिंग ऑफ फायर, मतलब जो प्रशांत महासागरीय जो अग्नि वलय होती है, जहाँ पे ज्वालामुखी भूकंप काफ़ी घटनाएं देखने को मिलती है, तो ये अवस्थित होने के कारण जापान जो है काफ़ी संवेदनशील अवस्था में यहाँ पे पाया जाता है। यह प्रशांत महासागरीय प्लेट व जापान सागर प्लेट के अभिसरण क्षेत्र में स्थित है और जिससे यहाँ ज्वालामुखी व भूकंप की घटना सामान्य रूप से घटते जाती है। परंतु ग्यारह मतलब जो मार्च है, मार्च 2011 का जो भूकंप और सुनामी है उससे जापानी अर्थव्यवस्था को काफ़ी नुकसान पहुंचा। तो ये हम देख सकते हैं, देखिए काफ़ी आपको इंपॉर्टेंट यहीं पे देखने को मिल रहा है। सुनामी आपको ज़्यादातर कहाँ देखने को मिल रही है, इधर मतलब देखिए ये देखिए ये केंद्र है और केंद्र में वो इतने भाग को यहाँ पे अपनी चपेट में लेती है, ठीक है। तो ये काफ़ी यहाँ पे खतरनाक सिद्ध होती है सुनामी। अब सुनामी के लिए एक जो है एक प्रकार से एक टेक्निक यूज़ की जाती है खास प्रकार से, जिसको डॉट बोला जाता है, D O A R T, अर्थात deep ocean assessment and reporting of tsunami. मतलब सुनामी की जो जांच है या एक प्रकार से उसका पता लगाने के लिए एक तकनीक है जिसका नाम है डॉट। और सुनामी का पता ये लगाती है और इसको दो भागों में बांटा गया। दो भाग कौन कौन से, एक तो सुनामीटर होता है, सुनामीटर तीव्रता की जानकारी देती है सुनामी की, और एक सिग्नलिंग एंड कम्युनिकेटिंग उपकरण होता है जो कि इससे कितना किस किस क्षेत्र में खतरा होगा उसकी जानकारी ये प्रदान करता है। तो दो चीज़ों से मिलकर बना ये जो डॉट टेक्निक है, सुनामीटर और सिग्नलिंग एंड कंप्यूटिंग उपकरण, ठीक है। तो यहाँ हम देख सकते हैं, देखिए सुनामी वार्निंग सेंटर से ये दोनों यंत्र एक खास नेटवर्क के माध्यम से जुड़े होते हैं। जैसे ही समुद्र के अंदर कंपन होती है तो यहाँ हमको तरंगों की सूचनाएं तत्काल सुनामी वार्निंग सेंटर को प्राप्त हो जाती है, ताकि जो बचाव सुरक्षा जो भी हमको बचाव करना है वो हम अपना सके पहले से। क्योंकि यह केंद्र जो होता है उपग्रह से जुड़ा होता है, इसलिए पूरी दुनिया को तत्काल इस भयानक हलचल की जानकारी मिल जाती है। और वर्तमान समय में सुनामी के जो चेतावनी तंत्र जो है घटना के आठ घंटे पहले इसकी सूचना देते हैं। वैज्ञानिक विश्व के चौदह देशों में कॉस्मिक रे डिटेक्टर्स जो स्थापित करने की है वो उस दिशा में सक्रिय है और इनसे आपदा के संबंध में बीस से चौबीस घंटे पहले चेतावनी दी जा सकती है। मतलब जो आगे भविष्य में इस प्रकार की टेक्निक यहाँ पर लगाने वाले हैं। भारत के अंतर्गत देखें तो भारत में तटीय क्षेत्रों में सुनामी की पूर्व सूचना देने के लिए उन्नत एक्सपर्ट डिसीजन सपोर्ट सिस्टम, ये देखिए एक्सपर्ट डिसीजन सपोर्ट सिस्टम जिसे डीएसएस बोलते हैं, इसको विकसित किया गया है। यह प्रणाली उत्कृष्ट, एक प्रकार से उत्कृष्ट सूचना प्रौद्योगिकी जो दृश्य है, भू अंतरिक्ष व दूर संवेदी प्रौद्योगिकी, इन सभी के आधार पर इसको बनाया गया है। जिसके अंतर्गत हम देख सकते हैं भूकंप केंद्र, बॉटम प्रेशर रिकॉर्डर जिसे बीपीआर बोलते हैं, ज्वार भाटा, इन सभी जो चेतावनी है, चेतावनी केंद्रों के नेटवर्क को शामिल किया गया है। किसके अंतर्गत? एक्सपर्ट डिसीजन सपोर्ट सिस्टम के अंतर्गत। अब यहाँ देख सकते हैं इससे सुनामी की निगरानी के साथ साथ भूकंपों की पहचान भी की जा सकती है इस डीएसएस के माध्यम से। साथ ही हम देख सकते हैं यहाँ पे जो यंत्र है, मतलब जो डीएसएस है, इसके अंतर्गत देख सकते हैं इस कार्य के लिए अत्याधुनिक संचार तकनीक का उपयोग किया जाएगा, जिससे परिस्थितियों पर आधारित डेटाबेस और डिसीजन सपोर्ट सिस्टम का सहयोग मिलेगा। अक्टूबर 2007 की बात करते हैं। अक्टूबर 2007 में भारत के अंतर्गत विश्व की सबसे आधुनिक जो सुनामी चेतावनी प्रणाली है इसको प्रारंभ किया गया और इस प्रणाली से मिलने वाली जानकारी भारत पड़ोसी देशों को भी उपलब्ध कराएगा। यह प्रणाली भूकंप की तीव्रता, साथ में गहराई और केंद्र बताएगी। हिंद महासागर में हर तरह की जो भूकंप हलचल है उसको सिर्फ यहाँ हम देख सकते हैं उसको सिर्फ जो 20 मिनट है उसमें आकलन कर निकटवर्ती क्षेत्रों में सूचना उपलब्ध कराना संभव हो जाएगा। इसके अलावा हम देख सकते हैं भारतीय राष्ट्रीय महासागर सूचना सेवा केंद्र, जिसे हम I N C O I S बोलते हैं, ये प्रणाली कहाँ पे है? ये स्थापित है हैदराबाद में। ठीक है, आपको याद रखना है हैदराबाद के अंतर्गत ये स्थापित है। इसके अलावा कुछ चीज़ें और देख लेते हैं, जैसे भारत के भूकंपीय क्षेत्रों व आपदा प्रबंधन की बात करते हैं तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। जैसे हिमालय की बात करते हैं और उत्तर का जो मैदान है वो काफ़ी भूकंप की दृष्टि से काफ़ी संवेदनशील माना जाता है। मतलब हिमालय का पर्वतीय भाग और उत्तर का मैदानी भाग, ये भूकंप की दृष्टि से काफ़ी अत्यधिक रूप से संवेदनशील क्षेत्र माने जाते हैं, क्योंकि भारतीय प्लेट नीचे की तरफ भारतीय प्लेट देखें और ऊपर की तरफ यूरेशियन प्लेट, उस जो है निरंतर एक दूसरे की ओर क्षेपित होती जा रही है और इसलिए यह भूभाग जो है आ, मतलब जो भूभाग है ये वाला भूसंतुलन की दृष्टि से काफ़ी अधिक अस्थिर माना जाता है एवं अक्सर यहाँ भूकंप आते जाते हैं, आते रहते हैं। और पिछली एक सदी में इस क्षेत्र में अनेक बड़े बड़े भूकंप आ चुके हैं, जिनमें मुख्य रूप से अगर देखें तो असम, कांगड़ा, बिहार, नेपाल और उत्तरकाशी, इनमें भी काफ़ी मात्रा में भूकंप हमको देखने को मिलते हैं। इसके अलावा जो क्षेत्र है, मतलब यहाँ पे देखिए, सॉरी, यहाँ हम देख सकते हैं ऊपर की तरफ भूकंप आते हैं परंतु इसमें नहीं आते हैं, ये याद रखना, मैंने उल्टा बोल दिया, ठीक है। असम, कांगड़ा, बिहार, नेपाल, उत्तरकाशी, ये जो है मतलब मुख्य रूप से भूकंप रहित क्षेत्र है, ठीक है। मतलब यहाँ भूकंप आते हैं क्या? नहीं आते, क्योंकि भारतीय प्लेट के उत्तर की ओर विस्थापन के कारण एवं उसमें उत्पन्न दबाव जनित जो बल है उससे क्या होता है, पठारी भाग के आंतरिक भागों में ऊर्जा तरंगों का प्रभाव बढ़ा और जब यह ऊर्जा बाहर भी एक प्रकार से विमुक्त हुई तो उसके कारण यहाँ पे प्रयास करती है कि मतलब विमुक्त होने का प्रयास करती है, तो भारतीय प्लेट में भ्रंश निर्माण की स्थितियाँ होती है। भ्रंश निर्माण मतलब जब दो प्लेट एक दूसरे से विपरीत अवस्था में जा रही है, तो यही कारण है कि भूगर्भिक रूप से स्थिर माने जाने वाली जो भारतीय प्लेट है उसमें भी अनेक भ्रंश उत्पन्न हो गए हैं और एवं उन क्षेत्रों में बड़े बड़े भूकंप आने की आशंका रहती है। यहाँ हम देख सकते हैं, देखिए हमको काफ़ी यहाँ इंपॉर्टेंट देखने को मिलेगा, जैसे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ जैसे 18 सितंबर की बात करते हैं तो 18 सितंबर 2011 को यहाँ सिक्किम में जो भूकंप आया था उसमें रिएक्टर स्केल में तीव्रता मापी गई 6.9 और इसने काफ़ी भयानक तबाही मचाई। फिर 25 अप्रैल 2015 को बात करें तो नेपाल में ये भूकंप आया था, इसमें रिएक्टर स्केल में तीव्रता मापी गई 7.8 और पहला पहली बार ऐसा हुआ था जब 1934 के बाद ये भूकंप आया था, ठीक है। इसके अलावा उन्नीस सौ तिरानवे की बात करते हैं तो उन्नीस सौ तिरानवे में यहाँ पे हम देख सकते हैं महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के अंतर्गत एक ज़िला है या एक स्थान है जहाँ पे लातूर नाम जिसे हम बोलते हैं, लातूर में भूकंप का उदाहरण लिया जा सकता है। इससे प्रायद्वीपीय पठार के भूगर्भीय स्थिरता की अवधारणा को काफ़ी झटका लगा। इसके अलावा 2001 की बात कर लेते हैं तो 2001 में हमको एक और जो है भूकंप देखने को मिला, मतलब जो गुजरात है, गुजरात के अंतर जो कच्छ है, कच्छ मतलब भुज जो क्षेत्र है वहाँ पे भूकंप आया 2001 में और रिएक्टर स्केल में इसकी तीव्रता मापी गई 6.9। अब जो भूकंप का मुख्य कारण था, इसका सर्वाधिक भूकंप संभावित क्षेत्र में बसा होना, यानी कि भूकंप जोन नंबर फाइव में बसा होना, इस कारण यहाँ भूकंप आया था। इसके अलावा कुछ मानवीय प्रभाव भी जो है भूकंप आने के लिए काफ़ी कई बार यहाँ पे जिम्मेदार माने जाते हैं, जैसे बड़े बड़े बांध, समस्थितिजनक एवं सम जो संतुलन मूलक बल है उसके कारण भी यहाँ भूकंप उत्पन्न होते हैं, ठीक है।
इसके अलावा हम देख सकते हैं जो जल ग्रहण है, मतलब जो बांध होते हैं जिनसे जल ग्रहण क्षेत्र में या उसके आसपास भूकंप आने की आशंका बढ़ जाती है। उन्नीस सौ सड़सठ की बात कर लेते हैं, महाराष्ट्र में कोयना, इसके अंतर्गत भूकंप आया था, ये इसका उदाहरण है। कई बार परमाणु परीक्षण के कारण भी भूकंप आते हैं। पर्वतीय क्षेत्रों में सड़क निर्माण करते समय चट्टानी संरचना का ध्यान नहीं रखने के कारण भी भू जो भूस्खलन है वह भूकंप की घटनाएं काफ़ी तेज़ी से बढ़ी हुई मिलती है। अवैज्ञानिक जो घटनाएं होती है, ठीक है, अवैज्ञानिक, और इसके अलावा अगर देखें तो निर्माण कार्य, जो कच्चे तथा निम्न स्तरीय के मकान निर्माण, इन सभी से भी हमको काफ़ी जो है भूकंप की जो एक प्रकार से खतरा है वो भी देखने को यहाँ पे मिलता है, ठीक है। इसके अलावा भारतीय भूगोल भौतिकी संस्थान बेंगलुरु के अंतर्गत उन जो प्रोफेसर थे विनोद कुमार, इन्होंने सुझाव दिया था। इनका सुझाव रहा था कि सभी भूकंपीय संभावना वाले जो क्षेत्र है उसमें आपदा के वैज्ञानिक मूल्यों की आवश्यकता है। मतलब इनके द्वारा कहा गया था जो भी मतलब एक प्रकार से जितने भी जो भूकंपीय संभावना वाले क्षेत्र है उसमें आपदा के वैज्ञानिक मूल्यांकन की आवश्यकता है, ठीक है, जिससे क्या होगा, इन क्षेत्रों में भूमि उपयोग एवं विविध प्रकार के निर्माण कार्यों में भूकंप की आशंका एवं उसके खतरे को कम करने के लिए पर्याप्त ध्यान दिया जाना और नियोजन करना अपेक्षित है, ठीक है। तो इनके द्वारा कहा गया था। यहाँ हम देख सकते हैं, देखिए भूकंप वाला जो एरिया है हमारे भारत के अंतर्गत, मतलब भारत की प्राचीन भूकंपीय द्रोणियाँ। तो देखिए हिमालय वाला क्षेत्र आपको पूरा दिख रहा है, ठीक है, कांगड़ा उत्तरकाशी जो भाग है वो तो भूकंप रहित क्षेत्र हमने देखे थे। इधर देखिए हिमालय का पूरा नीचे तक देखने को मिल रहा है। फिर आपको सिंहभूमि वाला क्षेत्र देखने को मिल रहा है, ये देखिए मध्य प्रदेश वाले भाग में, अरावली वाले भाग में, ये देखिए पश्चिमी भाग में, कुछ यहाँ देखिए ये वाले भाग में देखने को मिल रहा है, पूर्वी भाग में भी देखने को मिल रहा है, अंडमान निकोबार में भी आपको भूकंप क्षेत्र देखने को मिल रहा है। यहाँ पर यहाँ देख सकते हैं हम नेक्स्ट देखिए हल्के जो झटके वाले जो भूकंप है इसको अगर देखें हम तो इसको सिस्मोफोन से मापा जा सकता है या माइक्रोफोन से या कुछ अन्य जो दुर्गम उपकरण होते हैं उनसे मापा जा सकता है। इसके अलावा जो आकलन है, मतलब मुख्य रूप से अगर देखें तो आकलन कैसे किया जाएगा, कुओं का जल स्तर यहाँ पे हमको परिवर्तन देखने को मिलेगा, उसकी तरंगों तरंगे में उठाव या फिर उसके तापमान में परिवर्तन देखने को मिलेगा, पशु पक्षी के व्यवहार में बदलाव देखने को मिलेगा। तो अगर ये चीज़ें हमको देखने को मिलती है तो हम समझ सकते हैं कि यहाँ पे हमको भूकंप की स्थिति देखने को मिलेगी। इसके अलावा जो भारतीय मानक ब्यूरो है, भारतीय मानक ब्यूरो की बात करें तो भारतीय मानक ब्यूरो और इसने जो है मतलब भारतीय मानक ब्यूरो द्वारा मौसम विज्ञान विभाग, मौसम विज्ञान विभाग के दिशा निर्देशन में, इसके दिशा निर्देशन में क्या किया इसने, भूकंपीय मानचित्रों को एक प्रकार से अपडेट किया या फिर जो भी है बनाने का प्रयास किया यहाँ पे, ताकि आगे इसमें जो है बचाव साबित हो सके। इसके अलावा राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन आयोग, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन आयोग का गठन जो है शीर्ष निकाय के रूप में किया गया है, जो कि भूकंप और साथ में जो अन्य आपदा है उनके प्रबंधन से संबंधित यहाँ तत्कालीन और दीर्घकालीन रणनीति तैयार करता है। इससे क्या होगा, राजनीतिक, प्रशासनिक व तकनीकी तीनों अलग अलग विभाग है, मतलब इसके अंतर्गत जो अपने अपने कार्यों को विशेष रूप से अंजाम देने में लगे हुए हैं। इसके अलावा वर्तमान की बात करते हैं, वर्तमान में महाराष्ट्र जो है, महाराष्ट्र एक मतलब जो राज्य है हमारा भारत के अंतर्गत, महाराष्ट्र ही एकमात्र ऐसा राज्य है जहां भूकंप के जोखिम को कम करने के लिए मुख्य रूप से मलबा हटाने वाले जो वाहनों से सुसज्जित जो बचाव दल है उनका यहाँ पर प्रयोग किया जा रहा है, चिकित्सा वाहनों का प्रयोग किया जा रहा है, साथ में उपग्रह संचार आधारित निगरानी जो कक्ष है आदि की यहाँ व्यवस्था की गई है। 2001 ईस्वी में जो भुज है, मतलब गुजरात के अंतर्गत भुज में जो भूकंप आया था उसमें काफ़ी जान माल की हानि हुई और उसका मुख्य कारण भूकंप के जोखिम को कम करने के लिए पर्याप्त प्रबंध का नहीं होना था। ठीक है, अतः तत्कालीन जो है उसके साथ साथ दीर्घकालीन रक्षा के उपाय पर विशेष ध्यान दिया जा रहा है। जापान से तकनीकी संबंध संबंधी जो है मदद भी ली जा रही है इस संबंध में। भूकंप रोधी मकानों के निर्माण से संबंधित आपदा प्रबंधन की पर्याप्त व्यवस्था के द्वारा यहाँ भूकंप से हानि की आशंका को काफ़ी हद तक कम किया जा सकता है। तो इस प्रकार से हम देख सकते हैं यहाँ पे भूकंप से संबंधित। अब भूकंप तो हमने सारी चीज़ें यहाँ देख ली है, भूकंप से रिलेटेड जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं। अब हम यहाँ बात करते हैं भूकंप जो जोन है, भूकंप में मतलब जो भारत है, भारत के अंतर्गत कितने भूकंप जोनों में इसको वर्गीकृत किया गया है। तो भारतीय मानक ब्यूरो के अनुसार अगर देखें हम तो भारतीय मानक ब्यूरो के अनुसार चौवन प्रतिशत जो क्षेत्र है उसमें नए निर्धारण के अनुसार मतलब जो पांच भूकंपीय क्षेत्र हुआ करते थे उसको चार भूकंपीय क्षेत्रों में विभाजित किया गया है और इसको हम क्या बोलते हैं, सिस्मिक जोन भी इसको बोलते हैं। इसके अलावा पुष्टि किसने की है, Wadia institute of Himalayan geology, इसके द्वारा इसकी पुष्टि की गई और इन्होंने जो है 21 सितंबर 2010 को इसकी पुष्टि की। इसके अलावा जो लातूर है, लातूर मतलब महाराष्ट्र के अंतर्गत भूकंप के बाद, मतलब लातूर में आया जो भूकंप है उसके बाद से ही यह महसूस किया जा रहा है कि भारत में रिएक्टर स्केल के हिसाब से भूकंपीय क्षेत्रों का निर्धारण ठीक नहीं है। इसके अलावा रिएक्टर स्केल भूकंप की ऊर्जा के आधार पर बनाया गया है और जिसे यह पता नहीं चलता है कि भूकंप का पृथ्वी की सतह पर क्या असर होगा, इससे भूकंप के विनाशकारी प्रभाव को मापना मुश्किल हो जाता है। तो सिंपल रूप से हम देख सकते हैं जो मॉडिफाइड मॉडिफाइड मर्केली जो इंटेंसिटी स्केल है जिसके अंतर्गत मुख्य रूप से चार भूकंप जो सेस्मिक जोन है उसमें वर्गीकृत किया गया है।
अब मानचित्र की अगर बात करें तो मानचित्र में आपको जो जोन वन था, पाँच में मतलब पाँच थे, पाँच में से जोन वन था, जोन वन को समाप्त कर दिया गया है और चार देखेंगे आपको, दो तीन चार, तो तीन चार पाँच, ठीक है। तो यहाँ देखिए ये मैप में मैं एक बार देख दिखा देता हूँ यहाँ पे, तो जो वाइड वाला क्षेत्र दिख रहा है ये वाला, ये वाले क्षेत्र को भूकंप जोन से हटा दिया गया है, ठीक है, ये वाला क्षेत्र। तो ये भूकंप यहाँ पर संभावना मतलब एक प्रकार से अत्यंत कम तीव्रता वाले जो क्षेत्र है उसकी संभावना यहाँ पर है, यानी कि इसको हटा दिया गया है। परंतु उसके बाद देख सकते हैं दो में हम देख सकते हैं, देखिए भूकंप परिमाण मतलब जो कट वाला निशान है, जैसे देखिए ये वाला जो भाग है, ये वाला भाग सेकंड नंबर का जोन कहलाता है। और फिर इसके बाद खड़ी लाइनें दिख रही है आपको, लंबवत जो ऊर्ध्वाधर लाइनें दिख रही है वो आपको तीन नंबर में दिखाएगी, और डॉट डॉट वाला वो जो भाग है ऊपर वाला देख सकते हैं, देखिए ये वाला जो भाग है ये वाला आपको चार नंबर में। और पाँचवें नंबर की अगर बात करें तो सबसे खतरनाक मतलब ये देखिए ये वाला दिख रहा है, तो आप मैप में देख सकते हैं एक बार अच्छे से, और ये देख के आप दिमाग में एक मतलब एक प्रकार से पिक्चर क्रिएट कर सकते हैं दिमाग में बार बार देख के, और जब एग्जाम हो तो वहाँ पे आप इस प्रकार इंडिकेट करोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। देखिए सभी प्रकार के यहाँ देख सकते हैं, देखिए जोन टू, जोन वन तो गायब है, कम तीव्रता यानी कि छः या इससे कम, ठीक है, तीव्रता रहेगी देश के शेष छियालीस प्रतिशत हिस्से में, यानी कि हम देख सकते हैं अलग अलग प्रकार से, ठीक। तो अब जो जोन थ्री है यहाँ सात रहेगी तीव्रता, जैसे केरल, गोवा, गुजरात या अन्य जो जितने भाग है उतने में। उसके अलावा मध्य प्रदेश, बिहार और जो अन्य राज्य है आप देख सकते हैं। जोन फोर में अति तीव्रता आठ रहेगी यहाँ तीव्रता, जम्मू कश्मीर, हिमालय जो हिमाचल क्षेत्र है, दिल्ली, सिक्किम, ये अल, अलग अलग क्षेत्र, नोएडा, गंगा यमुना का दोआब, ये सभी आप देख सकते हैं। और जोन फाइव में अत्यधिक ज़्यादा तीव्रता यानी कि नौ, उत्तर पूर्वी भारत, जम्मू कश्मीर का कुछ हिस्सा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, कच्छ का रण, उत्तरी बिहार का कुछ भाग, अंडमान निकोबार द्वीप समूह। तो ये हमारे सारे जो है भूकंपीय क्षेत्र हमने देखे। तो चलिए एक बार देख लेते हैं हमने क्या क्या यहाँ पे देखे हैं, ताकि आपके दिमाग में एक बार फिर से क्लिक हो जाए। तो सबसे पहले हमने यहाँ बात की जैसे भूकंप और सुनामी के बारे में, तो भूकंप क्या होता है उसके बारे में हमने देखे, भूकंप का उद्गम क्षेत्र, अधिकेंद्र देखे हैं, उसकी तीन तरंगों के बारे में हमने यहाँ विस्तार से पढ़े हैं, और उन तरंगों का जो प्रकार से प्रवाह है वो ठोस तरल में किस किस प्रकार से होता है, छाया क्षेत्र हमने बात करें। उसके अलावा तरंगों के पहुँचने का समय के अनुसार भी हमने सारी चीज़ यहाँ देख ली है, भूकंप का विश्व में वितरण देख लिए। उसके अलावा हमने यहाँ पे जो है भूकंप का विश्व में वितरण चार प्रकार से देखें, प्रशांत महासागरीय, मध्य महाद्वीपीय, इसके अलावा मध्य अटलांटिक, अन्य क्षेत्र है। फिर सुनामी के बारे में बात किए, सुनामी से संबंधित क्या क्या चीज़ें हैं सारी चीज़ें देखें। डॉट सिस्टम जो कि सुनामी पता करने का तकनीक है, इसके बारे में भी जानें। भूकंप जो क्षेत्र है भारत के अंतर्गत और आपदा है उसके बारे में यहाँ हमने देखें काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें।
उसके बाद हमने यहाँ पे भूकंप जोनों के बारे में देखें, जो कि चार है मुख्य रूप से। फर्स्ट नंबर का जो है मैप से गायब कर दिया गया है और उनके बारे में थोड़ी थोड़ी जानकारी यहाँ पे देखें। तो इस लेक्चर में तो इतना ही देखते हैं। अगर आपको लेक्चर पसंद आया है, आपको लेक्चर कैसा लगा, अगर आप कोई सुझाव देना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिखें, और अगर पसंद आया है तो आप लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।